नमस्कार भाईयों कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे देखिए आज हमनों बिहार पुलिस कंस्टेबल एक्जाम के लिए एक महत्पूर्ट टॉपिक परने जा रहा हैं जिस टॉपिक का नाम है आपका राष्टपती यानि राष्टपती से समधित आपके एक्जाम में कौन-कौन से पुछे जा सकते हैं यानि कि वही पुछे जानी की संभावना ज्यदा है और जो आपके एक्जाम में पुछा गया है इसलिए इस वीडियो को अन्तग ज़रूद देखना है और जो साथी नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब ज पुलिस जी एकजाम दो हजार चोबिस वहाँ पर मिल जाएगा कॉल हम कलास नहीं ले पाए थे क्योंकि इतना ज्यादा गर्मी है कि हद पार है मतलब असंभव है एक तो लाइड क्या प्रोब्लम है आ रहा है जा रहा है इन भटर भी बैठ जा रहा है दूसरा गर्मी मतलब अ क्लास को चलेगा जिस तरह से हम आपके क्लास करना इसलिए आप लोग का भी करतब है । इस वीडियो का आपने उस दोस्तों के पास सेर करना है जो भी आध पूलिस के त्यारे करते हैं चलिए अब कलास को सब कुछ समझेंगे एकदम निफिक रहीएगा पून सिले भी क्रा तुम लोग देखेंगे राष्ठपती से संबंधिक जित्ना लिखा गया है सब और आ? यानि रास्टपती के एक्जाम में जो पुछा कि दिखता राश्टपती संबंधि ती क्या है संग की कारेपाली क्या सकति किस में रहती है तो बोलिएगा कि राष्टपती आपको option देगा कि संग की कारेपलिका सक्ति किस में रहती है राष्टपती उपर राष्टपती परधान मंत्री ठीक उसके बाद मुख मंत्री तो बोलिएगा कि संग की कारेपलिका सक्ति जो आपका है वो राष्टपती के हाथों में रहती है अगला है भारत में एक राष्टपती होगा है राष्टपती के बारे में किस अनुछेद में बताए गया है अनुछेद आपका जो बावन है वो भारत में एक राष्टपती होगा इससे समंदित है अगला question है कि राष्टपती चुनाव में भाग कौन-कौन लेता है अगर मान लिजे राष्टपती का चुनाव हो रहा है वो चुनाव किस तरह से होता है पर्तियक्ष की अपर्तियक्ष अपर्तियक्ष रूप से होता है question य"? किhos्च्व और प्रतियर्ख रूप से होता है question, बहुत पर पुछा जाता है कि राष्ट्पति का चुनाव किस तरह होता है अपर पर्तियर्ख बोलिएगा कि और परत्यक्ष तो देखें राष्टपती के चुनाव में आपका जो है वो राज सभा का सदसे ठीक लोग सभा का सदसे बिधान सभा के निर्वाचित सदसे यानि असपश्च रूप से समझें राष्टपती के चुन कर भेजा जाता है लोग सभा के संसत के जो एमिले चुनाव जीतते हैं वो सभी राष्टपती के चुनाव में भाग लेते हैं अगला है राष्टपती के लिए योगता क्या होनी चाहिए तो राष्टपती के लिए योगता आपका सबसे पले भारत का नागरिक होना चाहिए बिदेशी ब्यक्ति भारत का राष्टप नहीं बन सकता है उसकी उम्र कितनी होने चाहिए तो 35 बर सोनी चाहिए लोग सभा के सदा से चुने जाने योग होना चाहिए कैसा होना चाहिए लोग सभा के सदा से चुने जाने योग होना चाहिए सरकारी किसी भी परकार के लाब के पद पर नहीं रहना चाहिए ठीक रस्ट पति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेता ये भी समझ गये कोस्चन आपसे पुछता है कि निम्न में से कौन राश्ट पति के चुनाव में भाग लेता है अपसन में ये सब दिया जाएगा आपका राश सभा संशन लोग सभा संशन विधान सभा सदस आप यही तिनों मरिएगा कारेकाल खितना होता है राश्ट पति का जो आपका कारेकाल होता है वो आपका पांच बर्स क्या होता है कोई भी ब्यक्ति राष्टपती जो है पांच बर से ज्यादा के लिए नहीं बन सकता है उच्टम पलस उच्छ नियाले के नियाईधिस की नियुपती कोन करता है राष्टपती करता है उच्टम मने सुप्रीम कोट दिल्ली उच मतलब आपका हाई कोट पटना हो गया ठीक बिखाबाद हो गया इस तरह से जितने हाई कोट इन सभी हाई कोट और सुप्रीम कोट के जो नियाधिस होते हैं उनकी नियुपती की अगर बात आएगा तो राष्टपती के द्वारा ही किया जाता है ये कोश्चन आपका जो उच्छ नियाला है उस्तम नियाला है इन सभी पर भी लेकर आएंगे एक टोफिक तीनों सेना के परमुख पूछे कौन होते हैं तो बोलिएगा कि राष्टपती जो आपके हैं वो तीनों सेना के परमुख होते हैं राष्टपती अपना त्यागपत्र किसे देते हैं तो बोलिएगा कि राष्टपती जो हैं अपना सामुक रा श्टपती अपना त्याग पत्र उप राश्ट पती को देता है। चुनाव सम्बंधी अगर कोई बिवाद हो गया तो उस्तम न्यालाग स्थी concur लेते रही है गर्मी बहुत ज्यादा है अगला क्वेश्चन है राष्टपती की सफ़त कौन दिलाता है तो उस्तम नियालाई का मुख नियाधिस अब क्वेश्चन पुछिएगा कि जब मुख नियाधिस नहीं रहेंगे तो कौन सफ़त दिलाएगा उसी के समकट्ष जो अनुछे 280 के अंतरगत संसद सत्र की सुरुवात किसके द्वारा किया जाता है राष्टपती के द्वारा संसद के सत्र की जो सुरुवात होती है वो किया जाता है संसद के दोनों सद्रों का जो बैठक होता है उस बैठक को कौन आयोजित करता है तो राष्टपती जो है वो संसद के दोनों सदनों का बैठा का आयोजन करता है देखे एक कलास हम आपको डेली बोलते हैं कि भले दस-बारव मिनट रहता है दस-बारव मिनट में वह कंटेंक्ट मिल जाएगा जो आप महीं एक घंटा भी परहेगा तो एक टॉपिक से संबंदित इतने बहतरीन धंग से स परण गिरफ्तार नहीं किया जाता है यानि कि अगर कोई व्यक्ति राष्टपती बरतमान में है तो उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है प्रथम राष्टपती भारत के कौन थे तो डक्टर राजेंदर परसाइड वह भारत के प्रथम राष्टपती थे वह अपना स राष्टपती है उद्रपतो मुर्मू है राष्टपती के निर्वाचन है तो 20 आपको परस्तावक लएगा 20 पचास परस्तावक लएगा यानि 50 परस्तावक और 50 अनुमुदक की आप सकता होती है राष्टपती के चुनाम में वही उप राष्टपती क्या पुछे तो 20 परस् पचास अनुमुदक राश्ट्पति को महाभियोग यानि अनुछेद 61 से हटाया जा सकता है राश्ट्पति को किस तरह से हटाया जाता है महाभियोग लगाकर राश्ट्पति को हटाया जाता है बर्तमान राश्ट्पति द्रप्तु मुर्मु है आपका राष्टपती के द्वारा 12 राज सभा संसद को मनुनित किया जाता है कितने 12 राष्टपती पहले दू लोग सभा के संसद को भी मनुनित करते थें लेकिन अभी वो आपका समाप्त हो चुका है राष्टपती तीन परकार के आपात को लागो कर सकते हैं पहला है अनुछे 352 दूसरा है अनुछे 356 तीसरा है अनुछे 360 यानि 352 का परियोग जो बाहरी या कर्मन होगा 356 राष्टपती सासन, 360 आपका बितिय अपात होगा है यानि ये तीनो जो है आपका अपात राष्टपती ही लागो कर सकते हैं आप सभी इसके स्कीन सोट ले सकते हैं राष्टपती से संबंदित आपके एक्जाम में पूछे जाने वाला महत्पूर्ब प्रस्ण है और आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में आज के लिए